आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hi everyone, today's question is Which of the following statement is correct for chlorobenzene? ठीक है, हमसे क्या पुछा है? तो हमें statement जी रखी उनमें से chlorobenzene के लिए कौन से statement correct बैठेगी, ठीक है? तो पहले बात करते हैं, chlorobenzene की ठीक है, यह होता है हमारा chlorobenzene अब chlorobenzene में क्या होता है? जो यह lone pairs present होते हैं यह क्या करते हैं? resonance में involved होते हैं, इस तरह से ठीक है, यह बन गया हमारा resonance यहां क्या आएगा? double bond CL ठीक है, यहां जाएगा हमारा negative और यहां जाएगा positive charge इस तरह से यह continue चलेगा अब वापस यह negative इदर यह इदर ठीक है, इस तरह से क्या होता है? यह resonance चलता है और यह हमारा यह वाला bond है, इसको क्या बोलेंगे? partial double bond partial double bond ठीक है, तो जो हमारे aromatic halide है यह जो हमारा chlorovengyn है, यह क्या aromatic halide है? इसमें क्या problem होती है हमारे पास जो है, यह partial double bond आ जाता है, जिसकी वज़े से हमारे, यह क्या हो गया? stable हो गया, यह bond, पहले एक तो single bond था, पहले क्या था, हमारे पास single bond था, अब हमारे पास double bond हो गया तो एक तो हमें इसको break करना था और फिर इस पर substitution कराना था या फिर और कोई reaction करानी थी यानि एक तो हमारे पास है CH3Cl ठीक है, अब इस पर हमें substitution reaction करानी है, उसके लिए ज्यादा energy लेनी पड़ेगी और यह comparatively stable है तो यह less reactive हो जाता है, यह क्या होता है, less reactive, due to partial bond character, partial bond character की वैसे यह क्या होता है, less reactive हो जाता है, तो अब क्या होगा, यह less reactive है, और जो हमारा CH3, CL, या फिर जो हमारा अलिफेटिक होते हैं, वो comparatively क्या होते हैं, जादा हमारे पास reactive होते हैं, अब statements पर आते हैं, more reactive than dimethyl bromide, isopropyl chloride, methyl chloride, और benzyl chloride, ठीक हो, हमारे पास जितने भी options दे रखे हैं हमें, वो क्या हमारे पास सारे ही अलिफेटिक दे रखे हैं, बेंडरील chloride क्या होता है, हमारे पास इस type से होता है, देखो, CH2Cl, ठीक है अब यह क्या कर सकता है, अब यह resonance नहीं कहостंदा, क्योंकि क्योंकिक इसके lone pair के साथ कोई conjugation में नहीं है, ना CH2Cl कर सकता है, ना dimethyl bromide कर सकता है, ठीक है, dimethyl bromide भी नहीं कर सकता है, इसमें भी resonance नही में सब्सिंगल in को उड़ना है हमें मिठाइल में अजब को बता ही दिया और सिंगल परेज़ेंट इसलोगी we can उनसे compare करें तो हमेशा जो है जादा reactive कौन आएगा हमारे पास अगर मैं चाहूंग तो यह statement लिख सकते हैं जो हमारे aromatic aromatic halide aromatic halide का मतलब है कि directly benzene से या फिर double bond से attach जब होगा वो क्या होंगे हमारे पास stable होते हैं तो उसकी विज़े से क्या होते हैं less reactive होते हैं किसके compare में aliphatic halide के aliphatic halide शोंगे हमारे पास वो क्या होते हैं ज्यादा reactive होते हैं more reactive more reactive तो अब जिस भी option में ऐसा दे रखाएं वो तो गलत हो जाएगा और बाकी खाओ हमारे पास से हो जाएगा देखो less reactive than benzyl chloride जो हमारा benzyl chloride है उससे क्या होगा हमारा जो हमारा chlorobenzene है वो less reactive ही ही एकदम सही स्टेट्मेंट उसके लावब देखो आप क्या दे रखिए more reactive than dimethyl bromide नहीं हो सकता बिकाउज अगें वो ही प्राब्लम उसमें पास्ट्र डबल बांड क्यरेक्टर है नेरली सेम रेक्टिव मोर रेक्टिव नहीं यह तीनर स्टेट्मेंट जो है वो क्या हो जाएगी रॉम हो जाएगी और फिर्स स्टेट्मेंट एकदम करेक्ट है कि जो हमारा chlorobenzene है वो benzy इसलुएट की कंपेर में लेस रियक्टिव है थैंक यू सो मच